वैसे यही सवाल मैंने अपने दोस्तों से पूछा, मेरे सर्कल के टेक एक्सपर्ट, चलो सुनते हैं।
दो मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर तो बिल्कुल रद्दी है।
एट के वीडियो रिकॉर्डिंग, एट के कौन रिकॉर्ड करता है भाई आजकल के टाइम में?
एसएमएस मैसेजिंग ऐप। और जो लोग tech junkies भाई की वजह से आए, thank you so much for coming. इस टाइम फ्रेम पे बात करूंगा, अगर जल्दी में हो तो सीधा जंप कर सकते हो। तो फाइनली शुरू करते हैं। Thank you गुरुजी। मेरे हिसाब का पहला यूजलेस फीचर जो लोगों के बीच बहुत पॉपुलर है, फीचरिंग फर्स्ट कचरा फीचर 108 मेगापिक्सल से। और जहां तक लीक की बात है, अगले साल ये लोग सचिन का भी रिकॉर्ड तोड़ देंगे। चलो एक प्रैक्टिकली व्यू दिखाता हूं। अगर चौसठ मेगापिक्सल से पिक्चर क्लिक हुई होगी तो उसको जब रियल में प्रिंट आउट कराओगे उसका एक्चुअल साइज कितना होगा। फ्रेम सेट करता हूं, ये वाला ब्लॉक है और ये तब है जब पीपीआई 100 है और 108 मेगापिक्सल से क्लिक्ड, और इस वाले ब्लॉक का 72 पीपीआई पर। वन लाइक is equal to सफाई में ये जो बड़े बिलबोर्ड देख रहे हो ना, ये भी मैक्सिमम 15 पीपीआई के आसपास प्रिंट आउट लेते हैं। तो इतने बड़े हाई मेगापिक्सल कैमरे की तो इनको भी जरूरत नहीं पड़ती। अब चलो छाती ठोक के मैं एक बात कहना चाहता हूं। एक जो होता है हार्डवेयर प्लस सॉफ्टवेयर, एक्चुअल आपकी जो इमेज निकल के आती है। अगर इंडिविजुअल रूल की बात करूं तो 30% हार्डवेयर, 70% सॉफ्टवेयर लेता है। And company mainly Android smartphone की बात कर रहा हूं, वो सिर्फ हार्डवेयर गेम को अप करके हमारा काट रहे हैं बिकॉज वो थोड़ा इजी होता है लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए। बट एक बहुत तगड़ा फैक्ट बताता हूं, गूगल पिक्सल बहुत ही नामी फोन है फोटोग्राफी वर्ल्ड के लिए, लेकिन अगर मैं कहूं वो पिछले 5 साल से सेम कैमरा सेंसर यूज कर रहे हैं, यू वोंट बिलीव हम, लेकिन ये सच है। How beautiful is this, compare the result with the big guy, Samsung और iphone की बात कर रहे हैं, इसे कहते हैं ब्यूटीफुल कोडिंग। अब हायर मेगापिक्सल के फ्यूचर की बात करते हैं, अभी 5 से 10 साल तो ये गेम राइज अप में डेफिनेटली रहेगा। फ्यूचर में डेफिनेटली जब ज्यादातर लोग और टेक सेवेज हो जाएंगे तब जरूर कंपनी को कुछ और गिमिकी फीचर्स ढूंढने की जरूरत पड़ेगी रेदर देन दिस। और इस लाइन को आप मेरे सारे फीचर्स के बाद जोड़ लेना, <laughs> मैं बार बार नहीं बोलूंगा। दूसरा, हवाबाजी से याद आया, मेरे फोन में 5 कैमरा भी तो है और काफी रियल लोग हैं ऐसे जो ऐसी गलत फहमियों में हैं। अब क्या कर सकते हैं, मेरी वीडियोस देखते ही नहीं है। एक्चुअली हम बात कर रहे हैं वो दो दो मेगापिक्सल के नोबडी वांट इरिटेटिंग कैमरा की, जिन नन्हे मुन्ने दो दो के ऊपर बहुत भारी बोर्ड डाल दिया जाता है कि डेप्थ सेंसर है भाई, मैक्रो सेंसर है, आ, है बस वो है, ऑन पेपर है। वैसे क्लीन लगता है फोन अगर दो ही कैमरे हो तो। सोचा अगर कंपनी वालों को याद ना हो तो दिखा दूं, हाँ क्लीन लगता है, यस। अच्छा एक और है LG G8X रिवीजन के लिए। तो यस, इनके प्रेजेंट होने की बस एक ही वजह है, लोगों को अट्रैक्ट करता है और सीक्रेटली कंपनी वालों को ये बात मालूम है, तो डेफिनेटली फ्यूचर में भी रहेंगे। लेकिन redmi Note 10 आने के बाद एक चीज अच्छी हुई कि मैक्रो सेंसर का जो 5 मेगापिक्सल का है ना, वो डेफिनेटली काम का निकल के आया है। तो डेफिनेटली जो मिड सेगमेंट के डिवाइसेस हैं उनके ऊपर थोड़ा सा पीयर प्रेशर आएगा कि हाँ अब हम भी थोड़ा सा बेटर करें। लेकिन ये जो डेप्थ सेंसर है ना, वो कतई यूजलेस है और वो हमेशा यूजलेस रहेगा, क्योंकि कंपनी वाले भी उस चीज के लिए एआई पे रिलाई करते हैं। वैसे कैमरे में और भी बथेर फीचर आते हैं जो बेसिकली एक्सपेरिमेंटिंग के तौर पर रहते हैं, लेकिन जिस चीज में मेरा पैसा खर्च नहीं हो रहा, आई डोंट केयर, प्रेजेंट है तो है, लेकिन पैसा खर्च हो रहा हो ऊपर से यार मिड सेगमेंट का फोन खरीद रहे हैं, उसमें रिक्वेस्ट ना करें, एक कौड़ी भी मेरा फालतू जगह मत लगाओ यार, रिक्वेस्ट। तीसरा 5G।
5g gimmick है, अच्छे 5g gimmick है, नहीं ये गिमिक भी है और गिमिक नहीं भी, एक्सप्लेन कर। 5g का एक बैंड प्रेजेंट होना डेफिनेटली गिमिक ही साउंड करता है, इससे ज्यादा सेफ बेट तो मैं क्रिप्टो में लगाऊंगा। चलो अब प्रैक्टिकली बात करते हैं। अभी भी बहुत लोग हैं जो नया फोन ले रहे हैं, उनकी कंसीडर ये होती है कि यार 5G फोन हो, जिसमें मैं और भी ज्यादा गलती मानता हूं जो बजट में फोन खरीद रहे हैं 5G। मैं उनके इनसिक्योरिटी समझता हूं कि हम यार 3-4 साल फोन तो आराम से यूज करते हैं। Shout out to my Zenfone 5Z, मैं भी 4 साल से यूज कर रहा हूं, तो मैं आपके दर्द को बहुत करीब से समझ सकता हूं। चलो ये बात तो मालूम होगी पॉपुलर सिटीज में 6 महीने से 1 साल तक का टाइम है, और जो लोकल एरियाज हैं उनकी तो चलो 3-4 साल मान लेते हैं। अभी तो कायदे से 4G प्लस का भी कवरेज नहीं पहुंचा हर जगह। लेकिन जो प्रैक्टिकली फियर है उसकी बात करते हैं। 3G से जो हमने 4G का जंप किया था ना, वो बहुत तगड़ा जंप था। उसकी बहुत मेजर कारण थी हमारे दाता डाटा जियो। भाई सबने फ्री चलाया था, वो भी 4G स्पीड, उस टाइम पर वो बेस्ट था। प्लस उस टाइम के बाद जो डाटा के रेट्स थे वो बहुत कम थे 4G के कंपेयर टू 3G भी। लेकिन क्या आपको लगता है 5G में ऐसा होगा? बिल्कुल नहीं। और एक चीज और है, जो भी फोन 4G प्लस सपोर्ट करते हैं उनका फ्यूचर ब्राइट है, क्योंकि 4G और भी एडवांस होगा 5G के इंट्रोड्यूस होने के बाद। सो 4G एंड 5G को एग्जिस्ट करेंगे, लाइक 3G और 4G को एग्जिस्ट नहीं किया, 3G like dead, but 4G और 5G को एग्जिस्ट करेंगे। और मैं 100% श्योर हूं जो भी 20K के अंडर फोन खरीद रहे हो ना, वो 5G के प्राइसिंग की वजह से आप 5G प्लान की तरफ नहीं जाओगे। रेदर यार घर में वाईफाई लगा लोगे, वो ज्यादा सस्ता पड़ेगा। तो अभी के लिए 5G फोन का बस यही मंत्र है, और कुछ 1% अगर आप इसमें नहीं फॉलो करते तो डेफिनेटली कौन रोक सका है किसी को, एक्सेप्शन हो सकते हैं आप। चौथा, ज्यादा रैम, वो बहुत बहुत ज्यादा रैम, बिगर इज बेटर। <laughs> वैसे एक फोन लॉन्च हुआ है रेनो 6 प्रो, बारह जीबी रैम है उसके अंदर। अब रैम राम जी के भरोसे हैं। वैसे कितना स्ट्रेंज है, पहले हम लोग सर्च किया करते थे कि रैम को कैसे रोम में बदला जाए, लेकिन टाइम बदल गया है, लोग अब सर्च कर रहे हैं रैम को स्टोरेज में कैसे कन्वर्ट किया जाए, क्योंकि 8K की वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पा रहे। जोक्स अपार्ट, मेरे इस फोन में एंड्रॉइड 11 रन हो रहा है, छह जीबी रैम है। आपको दिखाता हूं एवरेज मेमोरी कितनी यूज हो रही है। इससे पहले ही मैंने 2 घंटे की पबजी खेली है इसके अंदर, 3 घंटे का एवरेज यूसेज दिखा रहा है 3.3 जीबी, अभी भी लगभग 2.5 जीबी प्लस खाली है, एक दिन का 3.4 जीबी। सो आपके पास जवाब है आपको मिनिमम कितनी रफली रैम की जरूरत। अब ज्यादा रैम होने के डेफिनेटली दो फायदे होते हैं। सबसे पहला, जब आप गेम वेम खेल रहे हो काफी भयंकर तरीके से, उस वक्त आपको मदद मिलता है बाकी के टास्क के लिए। दूसरी चीज, जब आप डेस्क मोड यूज कर रहे होते हो या kind of desktop mode use, एक मिनट, इतना बढ़िया वॉलपेपर डाउनलोड किया था, हट गया, हाँ ऐसे ही चलते रहे। ऑलराइट, जब भी आप डेस्कटॉप मोड यूज कर रहे होते हो, जैसे कि Samsung डेक्स है, एलजी के अंदर मिल जाता है, ऐसे एक्सटेंसिव मौकों पे डेफिनेटली ज्यादा रैम काम आती है जितना मैंने नॉर्मल यूसेज दिखाया। लेकिन कंपनी तो इनको आंख बंद करके यूज करती है, बेवकूफ है कंपनी नहीं, उनका पर्सनल फायदा। पहला फायदा, वो सेम फोन में ज्यादा पैसे कमाते हैं कंपेरेटिवली लोअर रैम मॉडल, क्योंकि छह जीबी रैम का फोन का प्राइस और बारह जीबी रैम के फोन के प्राइस में ना बहुत कम अंतर होता है, एज अ मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बता रहा हूँ। लेकिन सेलिंग में एटलीस्ट डेढ़ से दो हजार रुपए का मिनिमम गैप होता है दो जीबी रैम के जंप पर। कंपनी यहाँ पे जादू खेलती है, तभी तो आपको जो बेसिक मॉडल होता है फोन का वो लॉन्च मॉडल बन के ही रह जाते हैं, और मार्केट में उनकी ज्यादा इजीली हाइप बन जाती है बिकॉज ऑफ स्पेक सीट, और वो हाइप लंबे समय तक चलती है। अगर मैं आपको ये कहूँ कि दो साल पुराना फोन है और इसके अंदर बारह जीबी रैम है, तो आपके दिमाग में छोटा सा एक डाउट तो कभी नहीं आएगा कि यार ये फोन स्लो चलता होगा। कंपनी को ये ट्रिक भी मालूम है। दूसरी जो इंपॉर्टेंट वजह, सोने पे सुहागा जैसा, कि कंपनी को उनके यूआई ऑप्टिमाइज करने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। बेसिकली जो इनबिल्ट कोड्स होते हैं ना, उनको निखारने के लिए समय लगता है और पैसा लगता है। कंपनी इन पे बच जाती है क्योंकि हार्डवेयर इतना अपस्केल में होता है कि छोटी मोटी गलतियां माफ हो जाती है। अब बोलोगे क्या बकवास है, इससे इतना क्या फर्क पड़ेगा? मैं बताता हूँ। कोडिंग को अगर मैं आराम से बताऊं तो kind of execution of line मान लो। चलो समझने के लिए शायरी की बात करते हैं। दो लाइन ऑफ शायरी होती है, लेकिन कवि का आशा है पांच से दस लाइन तक पहुंच जाता है। ऐसे ब्यूटीफुल लाइन्स होती है कोड्स में, जो होती तो दो लाइन्स है, कंप्यूटर को कम एग्जीक्यूट करना पड़ता है, लेकिन मतलब बहुत ज्यादा होता है। जैसे शायरी लिखने में ज्यादा टाइम मेहनत लगती है, वैसे ब्यूटीफुल कोड्स लिखने में मेहनत ज्यादा टाइम लगता है। लेकिन इन कोड्स का फायदा ये होता है कि लो स्पेक्स के जो भी हार्डवेयर होते हैं उन पे भी बहुत अच्छा रन करते हैं। लेकिन कंपनी को क्या फर्क पड़ता है, हार्डवेयर इतना अपस्केल है कि किसी चीज का मतलब ही नहीं रह जाता। मतलब ओवरऑल है, देखो पैसे भी कमा रहे हैं, अपने यहाँ से पैसे ही बचा रहे हैं, golden deal for company. Okay, इसमें एक घाटा भी है, चाहे आपका फोन स्लीप पर हो, बंद हो, आप यूज कर रहे हो, मेमोरी कितनी भी रैम की खाली हो, रैम उतनी ही बैटरी ड्रेन करता रहेगा जितनी उसकी कैपेसिटी है। तो रफली हम कह सकते हैं कि छह जीबी रैम आधी बैटरी ड्रेन करेगा कंपेयर टू ट्वेल्व जीबी रैम। ये एक ड्रॉबैक निकल के आता है। तो भाई इसका फिक्स जवाब क्या है? मेरे हिसाब से आठ जीबी रैम एक स्वीट स्पॉट है, थोड़ा ज्यादा ही है बेसिक टास्क के हिसाब से, लेकिन एक्सटेंसिव जैसे मैंने बात करी वहां पर आपको डेफिनेटली इसकी वजह से मदद मिलेगी। अदरवाइज नॉर्मल एंड्रॉइड के लिए तो छह जीबी भी काफी है। और हर बार जो मैं एक चीज कहता हूँ, apple को कितनी भी झाड़ मार लो बाकी चीजों के लिए, लेकिन एक चीज तो जरूर सीखनी चाहिए एंड्रॉइड ओईएम मैन्युफैक्चरर्स को। अब हार्डवेयर के अच्छे खासे रीच पर पहुंच गए 2021 में। स्नैपड्रैगन 888, 120 हर्ट्ज की 2K display, 300 hertz plus touch sampling rate, 50 megapixel plus camera और भी है वगैरह वगैरह। बट सॉफ्टवेयर यूआई की ऑप्टिमाइजेशन अभी भी 2018 वाली है, ऐ-, ऐसे काम नहीं चलेगा। और ये सबसे पहले एड्स को हटाओ अपने यूआई से। मुझे तो लग रहा है एक GB RAM slot ads UI को ही फ्लक्चुएट कराने के लिए फिक्स करके रखा हुआ है इन्होंने। एड्स रन करते वक्त कोई दिक्कत ना हो फोन के अंदर। एक चीज और है जो बिगर इज बेटर है, वो है हमारे चैनल का नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स। प्लीज हमारे चैनल से रेड का कलर निचोड़ते रहो और कमेंट में मुझे जरूर बताओ। ऑलराइट, इस वीडियो को बनाने का मकसद की तरफ जाएं उससे पहले अगर आप इस टॉपिक में इंटरेस्टेड हो तो ये वाली वीडियो देख सकते हो, बहुत ही सही वीडियो है, वेल डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। मोस्टली पॉइंट से आप भी सहमत करोगे, बट दो चीजें जिनमें मैं अपना ओपिनियन डालना चाहूंगा।
सबसे पहला जो मुझे यूजलेस फीचर लगता है वो है रिवर्स वायरलेस चार्जिंग।
ये बिल्कुल भी यूजलेस फीचर नहीं है, मैं मानता हूं ये वो फीचर भी नहीं है आप जो रोजाना यूज करोगे, जैसे ऐसे डार्क में आप वीडियो रिकॉर्ड करना, लेकिन समटाइम्स थीम के हिसाब से करते हैं, लेकिन इमरजेंसी में काफी काम में आने वाला फीचर है। अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। इस वाराणसी वाले ट्रिप में LG G8X को वायरलेसली एक फोन के थ्रू चार्ज करना पड़ा था, Samsung S20। अच्छा, एक काम को मैं ओपिनियन ऐड करना चाहता हूँ, जिस फोन में भी वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है ना, उसको रिवर्स वायरलेस चार्जिंग बनाने में ज्यादा पैसे खर्च नहीं होते या काइंड ऑफ ज्यादा एड ऑन प्रोडक्ट पे पैसा नहीं लगता, बस एक सिंपल से ट्वीक से अचीव कर सकते हैं। तो आपके पास ऑलमोस्ट एक फ्री का एक फीचर है। और हाँ, ये ऑलमोस्ट 10 वॉट का ही मैक्सिमम सपोर्ट कराता है, तो डेफिनेटली आपके डिवाइस बहुत स्लो चार्ज होते हैं, but something is better than nothing. Emergency के केस में तो डूबते को तिनके के सहारे वाली बात होती है। ग्रेट यूज उस केस के। और एक और बहुत काम का सिचुएशनल यूज है, अगर आपके पास वायरलेस चार्ज होने वाले ईयरबड्स हो, आपके पास ऐसा फोन हो जो रिवर्स वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है, एक ही केबल से आप दोनों डिवाइस को एक टाइम में चार्ज कर सकते हो। और काफी लोग इन्हें यूज करते हैं जिनके फोन सपोर्ट करते हैं।
ऑब्वियसली डेली फोन को चार्ज करने के लिए तो आपके बैटरी पे इंपैक्ट डालेगा, लेकिन आपके जो छोटे छोटे ईयरबड्स या मे बी वॉच होते हैं उसको बहुत इजीली चार्ज कर सकते हो और उस वक्त ये बहुत निखर के आता है। डिस्क्लेमर के साथ बैटरी थोड़ी बहुत तो अफेक्ट होगी ही, वो डिपेंड करता है मैन्युफैक्चर कौन सा है फोन का, लेकिन ओवरऑल डे सेवियर हैक तो है।
इसके बाद अगले फीचर की अगर मैं बात करूं तो वो है एनएफसी।
नीड फॉर स्पीड नहीं है, नियर फील्ड कम्युनिकेशन, ऐसा टैप करने से काम हो जाए। यस tech junkies भाई मैं बिल्कुल मानता हूँ ज्यादातर एरिया में इसका सपोर्ट नहीं मिलता, लेकिन मैं अगर अपनी बात करूं दिल्ली और बैंगलोर का तो मैं बता ही सकता हूँ काफी आउटलेट मिल जाते हैं, काफी बहुत ईजीएस्ट कम्युनिकेशन रहता है टैप एंड गो का, और सच में बहुत हैंडी यूज होता है। तो यस ये तो यूजर टू यूजर डिपेंड करने वाली बात हो गई। मैं यहाँ पे एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, tech junkies भाई आप बहुत एपिक वीडियोस बना रहे हो, लिटरली काफी मजा आता है वीडियोस देखने में। बस tech junkies का नाम टेक गोल्डीज कर दो, काफी सुनहरा कंटेंट है आपका, इस वजह से कह रहा हूँ। तो अब फाइनली बात करते हैं इस वीडियो से सीख क्या मिलती है। इस वीडियो में मैंने जितने पॉइंट्स बताए हैं आपको, उसको आपको बिल्कुल कतई कतई कंसिडर मत करना फोन खरीदने से पहले। इट्स ए रिक्वेस्ट, स्पेशली जब आप बजट में ढूंढ रहे हो। ये सारे बोनस पॉइंट है, नंबर वन मत कंसिडर कर लेना। ओ, और नंबर वन से याद आया, आपने realme और mi दोनों के डब्बों पे देखा होगा इंडिया नंबर वन smartphone, मतलब एक ही क्लास में दो दो बच्चे फर्स्ट आ रहे हैं। सोचा है कभी ऐसा क्यों? लेफ्ट वाली वीडियो में देखो mi वर्सेस realme की इंडिया नंबर वन की भसड़, <laughs> रीजन जान के डेफिनेटली आपको मजा आएगा। वरना राइट वाली वीडियो पे क्लिक करो और जानो छह बार कंपनी स्टेज के ऊपर लिटरली चढ़ के लोगों का काटा है, और मैं गारंटी लेता हूं कि आप एक भी बातों को हजम नहीं कर पाओगे।